So good morning, assalamualaikum, namaskar everybody, it's Shashriya Kaal Right, welcome to my class, आज मैं आपको class दे रहा हूँ अभी तक मैं field में था, लोगों का interview ले रहा था, लोगों को training दे रहा था बढ़ आज एक बात करूँगा, और ये बात ऐसी है कि बार बार मिने दिल में चुबती भी है और बार बार लगती भी है टेंस की बात कर रहा हूँ, टेंस मतलब काल, ये जो काल है न वो महा काल मचा के रखा, वैसे तो मैं basic class देता ही नहीं यूटूब पे लेकिन आज मैंने सोचा कि दे दूँ और आपको समझा दूँ, क्योंकि मैंने बहुत से यूटूब चैनल्स को खंगाला वहाँ पे बार बार वही present indefinite tense, पहले भी पढ़ा है, फिर वही जाके फिर वही पढ़ा है, past indefinite, past indefinite कम से कम लगभग, 4 बार, 10 बार, 20 बार, उठा फिरा के, घुमा फिरा के, वही tense, वही tense, वही tense और कितने लोग back tank के they are going for public speaking, public speaking के लिए जा रहे हैं, English speaking के लिए जा रहे हैं, business center, entrepreneurship के लिए जा रहे हैं उतिनी देर में तो कुछ लोग UPSC का पूरा syllabus complete कर ले रहे हैं, उतिनी देर में तो आपके कोई branding की book पढ़ ले रहे हैं, कोई जो है कि business करके, startup करके बहुत जादा growth कर दे रहा है, तो आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, वीडियो थोड़ा लंबी होने वाली है, मैं तिन्स को कैसे बोला जाओ और तिन्स कैसे यूज करते हैं, first of all try to understand, समझने की कोशिश करिए, जैसे आप जानते हैं कि 12 तिन्स होता है, 12 काल होता है, present, past, future, ये तीन इसके parts होते हैं, उस past में आपके चार-चार parts होते हैं, माल लीजिए कि present, indefinite, continuous, present, perfect, present, perfect, continuous, ये तिन्स ह गया, grammar का portion हो गया, लिकिन मैं आज आपको कुछ इस तरह से समझाने वाला हूँ, सबसे पहले मैं बात करूंगा present की do and does की, right, try to understand, ये do, does, do, does, do, does, इतना ज्यादा परेशान करके लोगों कर रहा है, ये कैसे बोले कालिके, बार बार आदमी कापी पिल लेके परेशान, कै ये से translate करें शीला खाना पकाथि, अरे पकाथी है, तो तुम टेंशन इतना कहा है ले रहा हूँ, पकाती है, तो बोलो तो शीला को काथ्फूर्ट एट घोला में गया ए Sigla bangs पूला में अधा शीला इट्या इक से शीला कह शूर, शीला में वाइक सपूर्ण दक्रेशन, ऐ जो do है, देखिये सबसे पहले अगर do की बात करें, हिंदी में do का मतलब होता है, करना, लेकिन actually do का मतलब करना होता है, do एक verb है, और doer मतलब होता है, करने वाला, doer का मतलब क्या होता है, करने वाला, अगर do की second form की बात करें, तो did होता है, और इसके third form की बात करें, तो done होता और did का future क्या है, do does का future क्या है, will है एक चीज़ आप ध्यान दीज़ेगा first of all तीनों में एक चीज़ common है common क्या है, एक आपका subject है दूसरा आपका verb है और तीसरा आपका object है मतलब यह जो subject आपका है वो actor है actor मतलब काम करने वाला, अभीनोय करने वाला verb क्या है, आपका action है, किरिया है जो किरिया हो रही है, और object क्या है कर्म है, जिसको आप बोलते हैं जिसपे action हो रहा है, जिसपे action को impose कर रहे हैं, जैसे कोई भी आप काम करते हैं मैं video बना रहा हूँ, मैं video बना रहा हूँ तो मैं क्या करो, मैं video बना रहा हूँ लड़की की हम किसी औरत की किसी लड़की की बात करते हैं किसी जानवर की बात करते हैं हम इसी तरह से लोगों को define करते हैं subject को define करते हैं I, मैं, you, आप, she, लड़की, he, लड़का, we, हम, they, we, it मतलब या, all these are verbs, all these are words, all these are subject, ये subject, इतनी घुमापिरा के आना है, I go, मैं जाता हूँ, I come, मैं आता हूँ, अब इसी तरह से चीज़ को समझेंगे बहुत, आराम सहुत, बहुत बाल्जी की तरीके से, ताकि आपको कभी भी ये चीज़ सीखने में problem ना हो, और इसके लिए बार जो चीज़ है, जिन्दगी में हम repeat करते हैं, तो हुराते हैं, जो भी जिन्दगी में हम repeat करते हैं, वहाँ पे हम do does का use करते हैं, लेकिन do does सबसे पहले कहें क्या रहा है, कि पहले आप मुझे इस्तेमाल तो मत करो, positive sentence में, जब आप कोई चीज़ बताओगे, कोई चीज अप yes या yes यहाँ यहाँ पे लगा दो, अगर यह subject क्या कर रहा है, अगर मैं क्या रहूं, he रहूं, she रहूं और it रहूं, कहने का मतलब अगर आपका subject singular है, he है, she है, it है, क्योंकि यह single लोग है, यह third person है, तीसरे ब्यक्ति हैं, इनके साथ आप verb में क्या जोड़ देंगे, yes या yes यह आपका structure कहे रहा है, फिर आप object लगा देंगे, doodas यहाँ पे देखो, नहीं आया, doodas is not here, अब दूसरा point आपका क्या है, did, did क्या कह रहा है, मैं भी नहीं आओंगा, doodas मेरा भाई है, doodas मेरा दोश्ता, अगर doodas नहीं आ रहा है, पहले तो मैं भी नहीं आओंगा, that shit, right, तो अब यहाँ पर point कहे, did, जो कह रहा है, कि जिस तरह से doodas वाला structure कह रहा है, पहले subject लगा दो, ठोक दो subject, उसके बाद, subject के बाद कह रहा है, यहाँ तो अर्ब की first form आ रही है, लेकिन मैं कह रहा हूं कि यहाँ पर मुझे लगा दो, अर्ब की second form, कह रहा है, यहाँ इनकी शर्त है, इनकी शर्त है, इनकी शर्त है, इसके पाद कोई शर्त नहीं, यह कह रहा है, will की अगर तुम बात करोगे, सबसे पहले subject लगाओ, फिर लगाओ will, और फिर लगाओ work की first form, फिर लगाओ object, अब एक चीज़ धान दीजेगा, यह structure बताने में, यह structure पढ़ाने म और जब आपके दिमाग में स्टोल होगा, तो आपके दुमान पर आएगा, जुबान पर एक बार आ गया, तो मा कसम, you will win, आप जीज जाएगे, अब चीज़ को धिहान दीजेगे, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, कोई भी चीज़ मैं अपनी present में define कर रहा हूँ, बता र मैं शुरुआ थे जिनकी, I play cricket, मैं cricket खेलता हूँ, लेकिन यहाँ पर क्या करें, यहाँ subject लगाना है, आई लगाना है, मतलब मैं, लेकिन यहाँ पर क्या करें, play की मेरी second form लगाओ भई, I played, और अब क्या है, object भई है, cricket, लेकिन और यह क्या करा, cricket, अभी future क्या करें, subject लगा आई, उसके बाद क्या लगाओ, will, उसके बाद क्या लगाओ, और फिर क्या लगाओ, cricket, मैं cricket खेलूंगा, तीनों में क्या difference है, मैं यहाँ बात करो, मैं cricket खेलता हूँ, यहाँ बात करो, मैं cricket खेलूंगा, अब इसी तरह से कोई भी चीज़ आपको बोलना हो, I go, मैं जाता ह औरता हूँ, आई, मैं खेज़ आदा हूँ, आई, मैं लिखता हूँ, आई, मैं न लिखाता, यहाँ, मैं गाला भूभू हूँ, यहाँ बास क्या हूँ, आः, मैं लिखता हूँ, इकत्त जा रहा कहन वि지 कह 2-0 , 2-1, 3-1, 4-3, 3-2, 3-3, 4-2, 1, 3-0 , 3-3, 3-4, 1, 3-2, K आई के जगा अगर मैंने यू लगा दिया तो आपके बारे में बात कर रहा हूँ, ही यू के जगा ही लगा दिया उस लड़के के बारे में बात कर रहा हूँ, ही के जगा शी लगा दिया उस लड़की के बारे में बात कर रहा हूँ, मैंने का इस चीज़ को बहुत बारी की से सब्सक्टों का अनूखा को शत्राइब मेंटेस से मिद्टों होगा और इस दिमाघ में फित दो इसकी प्रेक्टिस करना wants you need to do practice आपको बार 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 बोलना है आपको बार बार बोलना है इसको रटना नहीं है बहुत से लोगों को मैंने देखा एक लासे चलाते हैं बार बार रटवाते हैं रटवाते हैं मैं जाता हूँ आपको रटने की जरूत नहीं क्यों कोई रटन विद्या इस घटन विद्या दैट्स वाई आपको बोलने की शुरुआत करनी आगास कर रहें अब मेरे दोस्तों आपको इस चीज समझ में आ गई होगी अब आप सब्चिक लगाओ और की फर्स फर्स फर्म लगाओ और आप्जिक लगाओ यह तीन चीज़ आप समझेगा मैं जाता हूँ मैं गया था मैं जाओंगा अब अगर मेंशन करना है टाइम मेंशन करतो टुटेय तुमार चुटाइज जो भी मेंशन करना है आप था आप से क्यों में पूछ चेवाब दोगे नहीं दो वीडियो बनने के बाद जाए तो पूस तो सब्सक्ता नहीं के और इस लिए नैस चलसमें पूस्ता हूँ अब आपका पॉसितिव हो गाया या आपका यहास हो गया लेकिन अगर आप नी निगेटिव की बात करेंगे नहीं की बात करेंगे फूब आप तोट अपर निगेटिव वॉट पॉट रही जोग एरे विस तरह की चीज़ों को आप समझी है subject अब इसमें आप लगाएंगे doodas और राइट, you will use doodas and after that you will use not and then you will use first form and then you will use object बहुत common चीज है, ज्यादा time लगाने की दरूत नहीं है, अब past में आप क्या कहेंगे, what will you say in past यहाँ पे जब doodas लग रहा है, यहाँ पे did यहाँ पे doodas है, doodas लग गया, यहाँ पे did है, did लग जाएगा subject, यहाँ पे फिर उसके बाद क्या लग जाएगा did, फिर after that you will use not then you will use first form and then you will use object try to understand, अब इसमें क्या लग जाएगा वही formula, same formula, subject will, फिर उसके बाद आपका हो जाएगा not और उसके बाद आपका हो जाएगा वरकी first form object, देखिए बहुत आसान है, बहुत easy है, बहुत सरल है, बहुत ही simple है, आप यहाँ पे क्या कह रहे है, I do not go मैं नहीं जाता हूँ, do not को short में आप don't भी बोल सकते हैं, I don't go, मैं नहीं जाता हूँ I did not go, मैं नहीं गया था, I will not मैं नहीं जाऊंगा, एक चीज़ कॉमन है आप subject के बाद, do not लगाएंगे तो present हो जाएगा, did not लगाएंगे तो past हो जाएगा, will not लगाएंगे तो future हो जाएगा, इसमें आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूत नहीं, you don't need to use a lot of brand, you need to understand it simply and you need to speak it, that's it, right, इसकी practice करे, I don't know, I didn't know, I will not go I will not come, I will not come मैं नहीं आऊंगा, I don't come, मैं नहीं आता हूँ, I did not come yesterday, मैं कल नहीं आया था, oh my god, I didn't know about that person, मैं उसके बारे में नहीं जानता था, what to do, क्या करना है उसका, right, oh no, I don't go, मैं नहीं जाता, no no no, he does not wake up on time, वो समय से उठता ही नहीं है, वक्त पे उठता ही नहीं है, इस तरह दे चीदों को आप बोल सकते हैं, जैसे मैं कमा लिजें लड़की की बात कर रहा हूँ, तो लड़का होगा ही, वो तीसरा बैक्ती है, और तीसरे बैक्ती के लिए क्या लगेगा, does, after that you will use not, he does not, अब he does not, क्या होगा, कुछ भी ले लिजे, he does not speak, he does not speak, मतलब वो बोलता ही नहीं है, अगर मैं यहाँ पे कहूँ, he did not, अब देखि करिये, कि do not come short में don't बोलते है, does not को short में doesn't बोलते है, did not को didn't भी बोलते है, और will not को बोलते है, देखिए do का मतलब करना, did मतलब किया, will का मतलब होता इच्छा, एक कहावत English में कि where there is a will, there is a way, जहाँ चाह वही पे रहा, जहाँ चाह जाओगे वही रहा बना लोगे, तो for I talk about, I did not know about this duster, मैं इस duster के बारे में जानता नहीं था, I will not buy this duster, मैं इस duster को खरीदूंगा नहीं, भया, will you buy this duster, खरीदूंगा, no, I will not buy, नहीं खरीदूंगा, yes, I will buy, no, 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 I don't like this duster, मुझे ये duster पसंद नहीं है, तो इस तरह से आपको चीजों को प्रैक्टिस करना है देली यूस करना है, देके, डेली यूस करने के लिए आपको इस इन सब सेंटेंसे को फील करना है, महसूस करना है, एमोशन जगाना है, फीलिंग जगाना है, and after that, you can use this in the proper way, आप इसको प्रापर वे में इस्तेमाल कर सकते हैं, पहले इस्तेमाल करो, फिर विश्वास करो, पहले विश्वास करो, फिर इस्तेमाल करो, ना, ओके, चले मेरे साथ कुछ प्राप्टिस कर लीजिया, I don't go, I did not go, I will not go, I don't play, I didn't play, I will not play, I don't open the door, I did not open the door, I will not open the door, oh my father does not like me, my father did not give me money, my father will not give me money, my mother does not care, my mother does not care, my mother does not care, my mother will not care, I am talking about, my mother does not care in present, my mother did not care in past, my mother will not care in future, that's it, I hope आपको समझ में आ गया होगा, पहला वाला जो मेना स्ट्रेक्चर था, वो कह रहा था, हां महीं ये काम करता हू, दूसरा वाला स्ट्रेक्चर कह रहा है कि महीं ये काम नहीं करता हू, चलिए आगे चलते हैं, let's move ahead, समझने की कोश करें, try to understand, अब देखिये, अगर मैं, अब मैंने यहापे हां के पारे में बता दिया, नहीं के पारे में बता दिया, लेकिन अगर मुझे किसी से कोई सवाल करना है, कुछ, कोई चीद कनफर्म करनी है, वह या, एक काम खुले, आपको अनार का जूस पसंदे है, do you like अनार ज आपकी है, वह सबसे पहले लगा दो, यह जो डूट अज है, उसको सबसे पहले लगा दो, मैं बार-बार कर रहा हूँ, इसको लिखने पर आप ज्यादा वह मत करीगा, ट्रांसलेशन पर बार-बार फोकस मत करिएगा, बार-बार वही लिखावट, इसको बोलनी की कोशिश करिएगा, आज मैं पढ़ा रहा हूँ अलगी स्टाइल, लेकिन देखते हैं कि मेरे पढ़ा हुए हर लड़का, हर लड़की, हर स्टूटें इंग्लिश बोलता है, हर स्टूटेंट इफेक्टी पप्लिक स्पीकिंग करता है, how is it possible, यह कैसे संभव है, because of practice, practice की वज़ा से, that's it, नहीं तो मेरे पास कोई ऐसी color नहीं अलग, the next one, अब देखिए, यहाँ पर एक चीज़ आप ध्यान दीजे, आप यहाँ पर सबसे पहले इस डूटस को उठा के सबसे पहले रग दिये, फिर subject रग दिये, इस से पहले subject पहले आ रहा था, डूटस बाद में आ रहा था, लेकिन अब डूटस पहले आएगा, जब यहाँ पर डूटस पहले आएगा, तो यहाँ पर डिट भी पहले ही आएगा, और बाकि सेम इसी तरह से रहेगा, subject रहेगा, after that work की first form रहेगी, फिर object रहेगा, और यहाँ पर question mark, question mark क्यूं, क्यूंकि मैं आपको बता दूं कि यह प बोलते हो है, बोलते वक्त, बोलते टाइम, आपको सिर्फ और सिर्फ विल लगाना पड़ता, you have to use will, इसका जीता जाकता, example मेरे सामने है, give me the newspaper please, this one, मैं आपको एक example will का दिखा देता हूं, कि आई के साथ will कैसे लगा है, I will explain you that, right, मैं उसको explain करता हूं, because it's very important, बहुत important है, आपको जब एक उसके साथ एक प्रमाल पत्र के साथ एक प्रूफ के साथ पढ़ाया जाएगा, तो आपको लगेगा, हाँ, बाते हैं, तो सही होरी है, right, it's very important, क्योंकि आप ये चीज़ आप हमेशा सोचते रहते हैं, और वी के साथ शहल लगता है, बट आपको मैं यहाँ एक चीज़ दिखाऊंगा, our thought for today, आज की सोच, I will not take but for an answer, I will not take यहाँ पे दिया रहा है, I will not take, वैसे grammar में तो I shall not होना चाहिए, but at the time of speaking, at the time of now in this modern generation, in this modern era, we write will with everybody, that's why it has become very very easy and simple, ladies and gentlemen, so I won't explain you, मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे की, हाँ, बताना बहुत कुछ चाहत आप बता भी रहाँ, तो try to understand, अब उसके बाद क्या हो गया, subject, after that you can use will, and then you can use not, and then you can use verb first form, and then object, no, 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 I'm sorry, I'm sorry, यह तो आपको अले हो गया, निगेटी वाला, अब आप सवाल की बात करें, सवाल सबसे पहले will, after that subject, and then you can use verb first form, and then you can use object, try to understand, मैं आपका ज्यादा समय नहीं लूँगा, सारी चीज़े के लियर करूँगा, or you will do an effective speaking, first of all, here you are asking question about present, यहापे आप प्रजेंट में सवाल कर रहे, यहापे आप पास्त में सवाल कर रहे, यहापे future में सवाल कर रहे, for example, if any guest comes at your home, आपके घर पे कोई महमान, कोई अधिती आता है, then what will you do, आप क्या करेंग क्या you, after that work की first form, eat, और क्या खाते हैं, आप चिकन खाते हैं, अब ध्यान दीजेगा, do सबसे पहले आ गया, इसका मतलब you are asking question, आप सवाल कर रहे, does सबसे पहले आ गया, सवाल कर रहे, did सबसे पहले आ गया, सवाल कर रहे, will सबसे पहले आ गया, सवाल कर रहे, जब सबसे पह तो अब यहाँ पर जवाब देने वाला क्या बोलेगा यस और जो यस बोलेगा वो पॉजिटिव अफर्मेटिव सेंटेंस में बोलेगा यस वर्ब की फस्ट वाम आई मतलब मैं इट मतलब खाना और चिकन मतलब चिकन अभी चीजा बड़ा कन्फ्यूद होंगे क्या आप यह क्या नहीं खाते हैं आप चिकन मैं चिकन नहीं खाता हूं या आप एक सवाल हो गया मैं कुछ आपसे सवाल करता हूं और आप जवाब दीजिएगा यस और नो में इस तरह से मैंने आपसे सवाल कर दिया अगर मैं तीसरे बेक्ती के बार मैं सवाल करूंगा तो मैं आपसे कुछूंगा अगर मैं यहाँ पर पास्ट के बारे में बात करता हूं इफ I talk about past तो पास्ट मैं मैं पुछूंगा सबसे पहले मैं क्या लगाँगा अगर मैं सामने वाले के बारे में बात कर रहा हूं तो did you हो जाएगा कम मिस होता है आना इस्टड़े इस्टड़े मिस हो गया कल भी या मैं आप से सवाल कर रहा हूं है क्या आप कल आय थे तो यहाँ आपका जवाब दो ही होगा yes I came और जब आप yes में जवाब देंगे positive में जवाब देंगे तो I के बाद मैं के बाद वर्ब की second form लगीगी come के second form I came I came yesterday मैं कल आया था और दूसरा आपका हो सकता है no I did not और जब did not आएगा तो वर्ब की first form आ जाएगी come आ जाएगी I did not come yesterday मैं कल नहीं आया था बहुत ही easy चीज़ है यहाँ पे आपने सवाल किया present में यहाँ पे आपने सवाल किया past में मैं सवाल करता हूँ कुछ past में आप जवाब दीजिएगा did you wake up at six o'clock क्या आज आज आप छे बजे जागे थे did you take dinner, dinner किये थे आप, did you come on time क्या आप समय पर आये थे did you attend my life session, did you attend my motivational session, did you attend my classes, I am asking to you a question, did your father go to Punjab, did your father go to Dubai, did you go to Dubai, did you go foreign, अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ future की, तो future में मैं आप से आने वाले मुस्तकबिल के बारे में पूछूँँगा, मैं आने वाले future के बारे में पूछूँँगा, भविस के बारे में पूछूँँगा so here I can use, सबसे पहले मैं क्या यूश करूँगा, will, will के बाद सामने अगर बात कर रहा हूँ, तो will you play, play का मतलब होता है खेलना, with का मतलब होता है साथ में, we मतलब मेरे, तो क्या आप मेरे साथ खेलेंगे, will you play with me, तो सामने वाला जवाब एक ही दे सकता है, या दोस दे सकता ह है, yes I will play, हा मैं खेलूंगा, और दूसरा सामने वाला जवाब दे सकता है, no I will not play, नहीं मैं, नहीं खेलूंगा, और अगर will को, will not को शाट में बोलना चाहें, तो आप कोंट बोल सकते हैं, मैं आप से will में सवाल करता हूँ, if I ask you question regarding will, will you play, yes I will play, will you go, yes I will go, no I will not go, will you dance, yes I will dance No I will not dance, तो आप sense लगाएं, you use sense and after that you try to give answers, answers देनी की कोशिश करिये, जब भी answer दीजिए, जब भी speaking करिये, जब भी translation करिये, हमेंसा अपना sense, अपना emotion, अपने feelings लगा के करिये, not like that कि अरे यारे यारे राम जाता है, दी कहां लगाना है, दा कहां लगाना है, ये कहां लगान आप जबाब दो, do you play, did you play today, will you play tomorrow, do you dance, did you dance in your brother's marriage, will you dance in my marriage, I'm talking about future that when I marry, when I get married, I will invite you and otherwise if I don't invite you, you can get crashed in my marriage, अगर मैं आप को निमांतर पत्र नही दिया, तो आप गेट करेश कर दीजिएगा, गेट करेश का मतलब बिलाए बाराती, बिलाए आजायेगा, और बिलाए आप आए तो मैं आप से सवाल कर रहा हूँ कि will you dance, क्या आप dance करेंगे, तो आपका जवाब दो हो सकता है, yes I will dance, और दूसरा I will not dance, और dance मैं इसलिए बोल लाँ कि कोई dance को dance बोलना है, chance को chance बोलना है, exam को exam बोलना है, ना की बोलना है, ना की बोलना है, ना की बोलना है, ना की बोलना ह right I hope that you understood up for someone now I'll go over about our arms about PR sepata again right how is the teaching is for Jesus guys how is this yes please why thank you so much so let's move ahead up our pixel team I'll get a little a point or a may be up to present past future indefinite complete car around I'll be scared to be a bar-baro he barato box barato dance a for a sir aray arlo guy is the exam qualify karla piri nikaal ke men's music I'm going to be a man's take care of him to take a look at all guys can't translation no to try to use this code use करने की कोशिश करिए try to speak it only कोशिश करिए अब देखिए आपका तीनों structure same रहेगा आपने जो nure kebabija video मैंने पढ़ाया अब आपका Aww आजएगा जवापकीमेंदे कोई चीशन सवार कर लोगे तुथ आपकस सवाल आएगा वाइक का सवाल आएगा हाओ आपका सवाल आएगा वेर आपकों I got you know what after sawal I got which after sawal I got who after sawal I got whom after sawal I got to whom after sawal I got for whom right have the handy jay after sawal I got how many all right if a push number set up sawal I sawal push things up after sawal I got how much all right property buy away sorry why y y y y y y बात करेंगे तो who to whom with whom से बात करेंगे आप किसी quantity किसी numbers की बात करेंगे तो how many बात करेंगे आप किसी amount की बात करेंगे तो how much से बात करेंगे आप किसी दूरी की बात करेंगे how long की बात करेंगे और how far मतलब होता है how long मतलब कितना समय और how far मतलब कितिनी दूरी यह सारे questions है when you confirm something जब आप कोई चीज confirm कर लेते हैं जैसे मैंने बोला आपसे कि do you go to college क्या आप college जाते हैं तो आपने का yes I go to college no I do not go to college आपका दो ही जवाब हो सकता है अगर आपने yes में जवाब दिया तो मेरा ये उसमें मेरी possibility ये बन जाती है कि मैं आपसे और भी सवाल कर सकता हूँ यार how do you go to college college कैसे जाते हो तो आप बोले I go to college college जाता हूँ by train by bus by car जिस तरह भी आप जाते हैं when do you go to college मैं time confirm करना चाहता हूँ मैं आप college कब जाते हैं where do you go where is your college college आपका कहा है in which college do you read, कोल से college में पढ़ते हो, with whom do you go, किसके साथ जाते हो for what do you go, किसके लिए जाते हो, how long it takes you to go, कितना समय लगता है तो में जाने में ये सारे आपके एक प्रश्णवाचक शब्द है, मैं इसमें आपको एक-एक example दूँगा एक-एक example आप समझेगा, एक-एक example दूँगा आपको समझ में आ जाएगा, मैं सबसे पहले present का उठाऊँगा why से, why do you learn English, अब मैं सबसे पहले, अब एक चीज़ ध्यान दिजेगा अगर मैं इसी why को हटा दिया, तो आपका पहला वाला structure हो गया, जो अभी अभी आपने को मैंने बताया था, जो आपने लिखा था do you learn English, क्या आप English सीखते हैं, आपका जवाब yes, I learn English, तो I don't learn English जब आपने कहा yes, I learn English, मैंने do से पहले क्या लगा दिया, why, why का मतलब हो गया, क्यूं, और क्यूं सी जब हम बात करते हैं, तो reason की बात करते हैं, वजा की बात करते हैं why do you learn English, जब बोजा की बात करते हैं, तो आपका जवाब for हो सकता, आपका जवाब because हो सकता, क्यूंकि आपको कारण तो बताना ही होगा, why do you learn English, आप English क्यूं सीखते हैं, अब यहाँ पर आपका reason, I, मतलब मैं, I learn English, मैं English सीखता हूं, यहां तो आपने clear कर दिया, I learn English, मैं English स for speaking, बोलने के लिए, यह मैं common answer दे रहा हूं, बहुत सारे इसके answer हो सकते हैं, जो आप जिसके लिए करा, I speak, I learn English for betterment of life, I speak, I learn English for big opportunities, I learn English because it's my profession, it's my compassion, it's my obsession, it's my curiosity, for good lifestyle, all right, whatever, for knowledge, for information, for language, learning, for speaking, for talking, for going foreign, whatever your wish is, you can speak, I learn English for speaking, मैं English सीखता हूं, बोलने के लिए, और अब यहां पे अगर दूसरा सवाल मैं करूं, पास्ट से, अगर मैं एक सवाल आप से करूं कि, how did you, how did you come, today, इसका मतलब मैं क्या बात करूं, how did you, how मतलब होगे कैसे, अगर मैं को, did you come today, क्या तुम आए जाये थे, क्या तुम कल आए या आप आजाये थे, how did you come, कैसे आथे तुम अच, तो अभी हाप आप का जवाब होगा, I, मतलब मैं, कें, second form, I came, आप क्या होगा, I came by train, I came by train, today, today, I came by train, आज मैं किस से आदर, train साया था, I came by train, right, इस तरह से आप जवाब दे सकता है, you can answer, so you need to understand exactly, how will you reply, how can you reply, I will, I can by train, why will you go, आप क्यों जाएंगे, इसी डूटस की जगाँ भी लगाना है, did की जगाँ भी लगाना है, did की जगाँ भी लगा, future हो गया, did की जगाँ डूटस लगा, present हो गया, और डूटस की जगाँ लगा, past हो गया, बाकी सब सेम वही फंडा रहेगा, चलो, मैं कुछ आपके सा and you reply, right, why do you play croquette, it's my question, तो I play croquette for a better health, because I like it, okay, why will you come in my marriage, मेरी शादी में आप क्यों आएंगे, I will come to dance, how will you come, I will come by bullet card, तो इस तरह से आप आंसर दे सकते हैं, you can answer, right, I will come by जेला, because there is मेला in your marriage, right, you can talk like this, आप इस तरह से बात कर सकते, ये जतने भी वर्टस हैं, ये जतने भी इस्तिमार होंगे, हर जदा आप इसको यूस कर सकते हैं, राइब, शुड़ाय आपका ये पॉंसेप्ट तो हो गया, इस पॉंसेप्ट इस दन, और मैं मुझे लगता है कि आपको अच्छे से समझ में भी आ गया होगा, you have understood it properly, और राइब, वो कहते हैं कि शबनम मेरे फहर हो तले आती नहीं कभी, हर मैं सुबा उठता हूँ, लेकिन मेरी आखों से नीद, जाती नहीं कभी, लोग टैद नहीं कि छे बज़े तक फिल्म देखेंगे, क्योंकि हमें एक बज़े उठना जागना है, चला ठीक है, ओनो मसला न, अब देखो, present हो गया, past हो गया, future हो गय को हैं, कोई चीज़ लगातार, अगर हमारी चल रही होती है, यसी मैं 10 की बात करो, मैं continuous की बात कराओ, यहाँ पे हमारा इसे को पढ़ाने के लिए इसी को बताने के लिए त Yamum प्योड प्लिक सर्वीश कमिश्ट की तयारी कर रहे तक स्टमानियार आई हिसे का और यह था एक इसे ट्रांसलेट कर यह तस लीव 1 फिलफ्री ऑन इंज्वाइब किस्टाइब आज वाम इल्य होई आज ने प्रॉच रहों का बधुल्ला रहे वह एप चलने यह कुछ नहीं है कितने यूटूबर लाखों रुपया कमारे बास ही पढ़ा है घुमा भी नहीं पढ़ा है आज मैं एक दिन पढ़ा दूगा कभी फिर पढ़ाऊंगा नहीं यूटुपर चलो देख खतन एक गंटे गाम है इसे मार अगर कोई भी चीज हमारी कंटीनू है लगा और शुका गरेगा ही शोल दो हुटिकी आर जो है यू के लिए लगेगां मतलब आप इसको मिठाई भी बना सकते हैं इस को फ्रूट फल भी भी बना सकते हो, इसको आप गोभी कह सकते हो, इसको आप नेनुवा कह सकते हो, इसको आप बर्फी, इसको छेना, इसको मिलके कह सकते हो, जो बर्फी है, वो खाएगा, वो खाएगी, वो लड़का खाएगा, ये जानवर खाएगा, लेकिन जो छेना हो सिर्फ मैं अकेले सकता हूं यह वह लड़का भी खा सकता हूं लड़की भी खा सकती जानवर भी खा सकता है लेकिन यह जो छेना है यह छेना क्यों खाएगा हम खाएंगे यह छेना आप खाएंगे यह लोग खाएंगे और यहां पर यह जो छेनवा है यह जो मिठाया है सब लोग सत्वाइम खा अपोर हिल रहा है तो यह परिसेंट कर तो पर देन्ट में हिल रहा था अब रूख कया हिल रहा था आप प्रदिने से पांटिनियस एंसरे लिए अभी तपान से कमाद हिल रहा होगा तो हमारी वाद आहिए यह समझनेगा यह तना ज्यादा इंसे लग रहा है लिए तेन पूरी ग्रैमर खतम कर दो तेन्स कटम और जो आपका तर्स में पढ़ते हो, 12 पढ़ते हो, 11 पढ़ते हो, 9 पढ़ते हो, सब कुछ खतम आज में कर दूँगा, जाक पढ़ो आराम ते बुक एक्जान दो, हाई स्कूल में अच्छा नमबर लओं, लेकिन मेरा खुद नहीं आया था अच्छा नमबर क्या बताऊं, जलो, कोई बात अब देखो, बोर्ड हिल रहा है, सबसे पहले में आप जानते हो formula क्या subject, फिर आप लगा दो इसे मार्क, फिर आप लगा दो ing, और फिर आप लगा दो object, that's it, उसके बाद आप क्या लगा दो क्या सब्जेक, फिर आएंजी फिर आप जाएगा, subject will be ing object, यह बहुत आसान तरीका, अब जैसे board हिल रहा है, तो सबसे पहले board subject है, board, board अकेला है, is, single है, board के साथ लगेगा, is, hill रहा है, move, move में ing लगा दो, board is moving, board हिल रहा था, board, was लगा दो, moving, hill रहा था, board हिल रहा होगा, board, will be moving, यही तो आपको समझना है, you need to understand, मैं अपनी बात करू, I, I के साथ क्या लगेगा, I'm, I'm going, मैं जा रहा हूँ, past में कहना है मुझे, I was going, मैं जा रहा था, future में कहना, I will be going, मैं जा रहा हूँगा, लेकिन वो ज्यादा use नहीं होगा, future में imagine, जब कोई करपना करते तब use करते है, यार मैं कली समय जो है की, train में यातरा कर रहा हूँगा, tomorrow I will be traveling at this time, that's why I can't meet you right now, because I just worry, hectic schedule, I can't meet you right now, I'm sorry, ज्यादा अंग्री जी बोल दिया, I spoke big English, tense बढ़ा रहा रहा था, तनी भारी अंग्री जी बोल दूँगा, आपके तो bounce चली जाएगे, चलो बहरा, लेकिन इस सीख किने के बाद, आपको सब कुछ समझ में आने लगेगा, समझो बात, तो ठीक कभी भी मूर्ख नहीं बनने जाएग मुर्कान मुर्की हो बना रहे लों, मुर्कान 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 , लगा चना water that's it you know what is this duster I'm just bumping this structure to the table table पे बजा रहा हूं अब क्या कर रहा था बजा रहा था I was I was bumping मैं बजा रहा था I'm calling excuse me come here I'm calling I was calling मैं बुला रहा था I will be calling बुला रहा हूंगा that's it simple आप इसी को अगर मुझे निगेटिव में कहना हो तो मैं इसे मार के बात क्या कर दूंगा नौत लगदूंगा I'm not going मैं नहीं जा रहा हूं यहापर वाजवर कि बात क्या लगदूगा कि I'm not coming M के बाद आप तुरंद क्या लगा दी यू लगा दो, that's it, I'm not coming, I'm not coming, right, okay, okay, wait, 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 इंतजार को, I'm coming, I के साथ M लगा दी, आपने, I'm coming, मैं आ रहा हूँ, I'm not coming, मैं नहीं आ रहा हूँ, और इस M not को आप शॉक्ट में बोल सकते हो, मैं सकते हो और आप श्यॉ mesmo च tim in unident को एम नॉट को आर नॉट को हैसनॉट को है नॉट को पाचों के साथ अगर नॉट लगता उन्हें और यू कियम से करते हैं और आपको सवाल पता है किस तरह से करते हैं how to ask question, अगर आप ब्रूडत समझ गए, तो पूरा बारा टेंश समझ जाएंगे भारा ठो टेंश तो आपको ज्यादा Aftir that object, question mark, यहां पर वज्पर, जहां पिंवर नहां लगा इयुको एए, बहुत आराम से, जहां पर दिद्ट के लिए अन इन पर स्ठजीत नहीं जहाँ, आप यहां पर दिद्ट के लिए इन नहीं से, तुरंद उसी जगहां पर वाजवर सब्जेक्ट आइंजी आपजेक्ट क्वेश्चन मार विल सब्जेक्ट भी आइंजी आपजेक्ट और अव ज्यादा दिमाग लगाने की जलू नहीं अब यहां पर मैं सवाल आपसे कर सकता हूं कि आप जैसे मालीजी सामने मेरे आप खड़े हैं तो आपके साथ में क्या लगांगा और सबसे पहले मैंने लगा दिया और फिर सब्जेक्ट कोन है आप आर यू वर्ब की फरस्ट वाम में आएं जी जोड़ना है आर यू आर यू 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 जी यू अब पाइएं आर यू द्रीनकिंगill वाइन वाइन एक शराव मदिरा लीकर जिसको बोलते हैं अलकोहली टिरिंग्फ मोलते हैं जिसको कोड़े भी बोल सटा है आर यू बिंगिंग वाइन कि आप शराव पी रहे हैं आपका दो जबाब हो सकता है यहस आ पीने के लिए लगते है वाव और उसको देखने के बाद यह लगता है कि हाँ यार हमारे भारत में संघर्स जरूर है लेकिन वो संघर्स एक्षिली पढ़ाई का संघर्स नहीं वो संघर्स है कि हमें एक ठोप वा मिले अब यहां पर यहां पर आर्यू ड्रिंकिंग वाईन य यू यस दूयू साई दू यू यकथरम नवील्द सद्रें आयकर यहरं कर दरंकिंग यत्ररण आहिकर कंट सब्सक्टेस को अम तर्स एरी शोशा लंग्राँ ट्रेंक यंथर मैं क्यापई रहा ह Bonjour वाइन अग्री कि वाईन तो धम्राइव ज़ाग। not at all I'm not I'm not drinking wine in my shut up may be around both our arms it's a for example if I ask a question are you watching my video are you watching my video kind of popular volo are you watching my video I'm using a noise turning for a value I got there are you trying for you know black examination yes I'm trying she's trying she is trying for cloud examination are you trying for any examination no he's saying that I'm not trying this is the thing I can also ask you that are you trying for examination are you trying to speak English are you speaking English are you learning English how could obvious I am no I am NOT that's it are you happy the past member it is are you kidding our camera who are you took he have a pasta about correct hey yeah what are you staring me would you good at it yes what are you staring me you know Nika yes how my guru rata yes I was stirring how many guru hata or other my to know I was not I was not I was not is Terry I was not history my guru near Rata for this in a future may will you be staring will you be staring gore ho game was a dumb girl is a time I'm burning up in fix time what I can tell what they could yes I will be how my guru around that yes I will be no I will not be both is here are you trying to speak good English yeah she is trying to speak good are you trying to speak good English are you trying to speak good English yes you are trying to speak good English so if I ask if I just want to explain about this right I asked a question to him that are you trying to speak good English he said yes I'm trying to speak good English I asked a question to her that is she trying to speak good English yes she is trying to speak good English right so it means that here I talked about present continuous here I talked about past continuous here I talked about future continuous right so when I talk about present continuous I can ask my boots up now he are you trying is she trying am I trying am I teaching to you come up for how after job was a time yes you are teaching our partner you know no no you are not teaching up neighbor and someone is coming we are I nobody's coming coin your eye so he is not coming one area are you coming up are you coming up are they will you be coming up are okay both the awesome both easy tariqa it's so easy concept to explain to speak actually right so if you talk about agarabhat credit your body asan tariqa to understand samajnega to speak bolnega and to tell batani got to teach for honey got so if I talk about all these structures these are very easy up is score of other saval ko or we are going to change if you want to grow this question top is my wife or something happens my house or something happens my house or something happens when you're supposed to be where you're supposed to have a wife or something how many how much how long how far is sorry what's up George said these all words you can add why are you coming here I'll be happy to have a while you're watching this video I'm watching this video for knowledge for information for gaining I'm watching this video to speak good English hey how are you coming in the market color market we got a day how will you becoming question are a hunger this study cheese will come practice credit this map perfect shooter I'm the love has have had will have this to be my concept clear the Dunga leg in a bar for some extra practice career I walk I talk I learn I just came yesterday I come every day I came yesterday I will come tomorrow I'm coming I was coming I will be coming I'm not coming are you coming yes I'm coming is tarah se ghumat philiat ke jitna zada mind ko pressure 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 to nai kya sakta polish karo ge uttani zada mada ada aega or zada se zada bhol nai ki koishish karo I hope I hope may Umid karota hono ki a klassk ka concept aaks ka lecture aaks ka klaولation aak kliya clear kliya raha hooga kukki i explained it properly in a deep way so that it could be very easy for you or miri khalas se zada pressure na hii dhena hai istamal karijou to is इसमें हम लोग ने देखा कि इस MR जो है पहले हमने देखा डूडस प्रजिट जितने भी चीदे रिपीट होती है I go I walk I eat फिर हमने देखा पास्ट इंडिफिनिट I walked मैं टहला था फिर अमने देखा future इंडिफिनिट I will walk मैं टहलूंगा लेकिन यहां पर जो मैंने आपको घूर रहे होंगे he will be staring me देखे डूडस और डिट में डूडस में डिट में पॉजिटिव के बाद और विल में फस्ट फार्म लगती है क्योंकि यहां पे काम हो रहा है अब आप ज़रा ध्यान दीजे मैं ऐसे हाथ को कर रहा हूं अभी पर दिन में चला है I am moving my hand अभी future में move कर रहा हूंगा I will be moving my hand I am not going मैं नहीं जा रहा हूं Are you going? क्या आप जा रहे है? Were you going? क्या आप जा रहे थे? Yes I was going मैं जा रहा था इस सारी चीज़े आप repeat करिए बार बार इसको use करिए Let's move ahead आगे चलते हैं आज खतम सब कुछ हो जाएगा Oh board is moving board is moving I am erasing मैं मिटा रहा हूं I am writing मैं लिक रहा हूं I am speaking my bowl रहा हूं right I am using duster मैं duster use कर रहा हूं Oh wow it's nice it's nice to erase this oh my god it's moving again फिर जहीं ला है it is moving again again and again बार बार again and again बार बार ओर राइट इतना ना लड़ खडाओ और हमको इतना ना परेशान करो stop yourself रुक जाओ और आगे चलो चलो इसको मैं सही करके उसके बाद let's move ahead आगे चलते हैं अब यह दो फॉर्म हमारा हो गया present हो गया present continuous हो गया अब पर्फिक्ट की बात करेंगे अगर पर्फिक्ट का मतलब ही होता है कोई काम हो जाना कोई काम complete हो गया आपका if any work is completed वह perfect हो गया खतम और जब भी कोई काम complete हो जाएगा वर्व की third form लगा देंगे एक थोड़ा सा आपका point क्या है कि इसमें दो form है फिर यहीं पर आपका he के साथ और she के साथ और it के साथ आपका has और I के साथ, we के साथ, you के साथ, they के साथ, सभी के साथ आपका लगेगा have कुछ नहीं लगाना है जैसे हम बोलते है I will go मैं जाओंगा यहाँ पर मैं लगाओंगा I have और fast perfect की बात करूंगा head लगेगा यहाँ पर गुलाब जामुन और रस गुल्लवा दोनों है यहाँ पर खाली रस गुल्लवा सब को खिलाओं और यहाँ पर भी आपका क्या है will have future के बारे में आप अगर कोई काम future में कर चुके होंगे कर चुका हूं कर चुका था कर चुका हू अगर आप इसकी बात करें तो सबसे पहले आप subject के बाद आप क्या लगा है और है और है लगा होगे राइट बहुत ही आसाना आप इसको समझे उसके बाद वर की थर्ट फार्म लगाओगे अफ्टर देट युलिस आपजेट आपजेट ही का यूज करेगा subject कुछ भी हो सक सब्चेट ही हो सकता है separate object कि यूज अगा रखाड ओंगे जैसे आई है रोच व जरो का जा हूँ दे वहाँ और बॉट उसने खरीद लिया है कुछ भी न्यू बंगलो न्यू कार न्यू हाउस अब I have gone मैं जा चुका हूँ you have given आप दे चुक है he has bought वो खरीच चुका है he has gone वो जा चुका है he has I have you have he has she has we have they have all these things उसके बाद वरकी थर्ट फर्म लगा दे जाओ इसी को अगर आपको थर्ट फर्म पता है थर्ट फर्म नहीं पता है तो दो रुपे की हिताब आती हो ले के थर्ट फर्म ले लो I have gone I have seen I have seen the time and see saw seen ask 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 अब इसी को अगर आपास्ट में ले जाओगे एक बड़ा कॉमन सा एक्जामपल एक बार मैं टूर लिवा के जा रहता है वंसा आपस्ट ने पूशन लागा अच्छे तुम लोग अंगरीजी बहुत जानतो ये बताओ डाक्टर के आनिस पहली मरीद वर चुका थ और उसमें से जो लड़का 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 रहा अंगर अजिर यह उजयाद यह नहीं पता प्रस्ट पर ंफिक्ट इंचर नहीं पता डाक्टर के आने से पहले मरीद उन चूका था यह जो मर चूका था यह जो काम चूका था यह सिग्रेट चुरा चुका था इसको हम बोलते हैं आप हैड यूज करते हैं कुछ भी आई हैड अब सेम एक्दम फॉर्मुला ही रहेगा सब्जिक्ट सब्जिक्ट कि जगा है और है सब्सक्राइब कि जगा क्या लगा दोगे अब इसी को अगर आप निगेटिब करोगे नहीं मिले जाओगे तो आई हैड के बाद क्या लगा दोगे नॉट लगा दोगे मैं आपसे सवाल करो if I ask your questions. Excuse me have you taken dinner? क्या तुन्ने डिनर कर लिया है? आपका ज़बाब दो होगा Yes, I have taken मैं dinner कर चुका हूँ, I के साथ है फिर थाट वांग, I have taken, मैं कर चुका हूँ, no I have not taken, मैं सिर्फ और सिर्फ ये आपको बता रहा हूँ, इसलिए खुलासा इस चीज़ का कर रहा हूँ, इसलिए मैं आपको बलवाने के लिए बता रहा हूँ, मैं आपको बार-बार कह रहा हूँ ना ट्रांसलेट मत करना बार-बार लेकर एक बार बोलने लगोगे ना तो अच्छे-ची गिरामर अच्छे अच्छे निउस्पेपर पढ़के समझ जाओगे आप क्योंकि आपके दिमाग में पुरा ये फिट हो जाएगा मेरे साथ कुछ चीद प्रेक्टिस कर लो उसके बाद आगे चलते हैं थोड़ा अंडरेस टाइप में बोलना हूँ तो नॉर्मल बोल देता हूँ इस तरह से आप इस चीज़ को अगर मैं निगेटिव की बात करो हैं की बात नाट हैब नाट टेकन डीनर मैं डिनर नहीं किया हूँ नाट टेकन डिनर नहीं किया था आइवस्टेयवरा इन्सिटूट चमक चुआ होगा तुमारे बच्चे की बद नहीं कर रहें बच्चे की बातने कर रहे तरह का बड़ा एक साइट मड़ी मन कर रहे साधी करने अरे चाह देखा किया तरह आगे चलते हैं लिट्समों मैं आपचे अगरे भी बोल चूक्क होगे अच्छा पंच अगरे आगे देखें मुव करते हैं अभी इसको अगर आफ तावाल में करना चाहेंगे राइट I'm not talking about the children's bar I'm talking about children's could have spoken English for have spoken English will have learned English and completed the course right you don't see me I'll be happy another of some alcohol can do this when I did well I will failure is a mark well I was good well I will be better just up really a time so I'll push लीटं के लिए ये क्यूब यह आएगले लापिल हैज़कंट है थाट फॉर्म हाबजिक्टकूश इसी तरह से dibujलिया हैजभ लगा है हैट लग जाएगा बाकी-चीज लगे कि यहां पहुजव सबसे मिल लग जाएगा फिर सब्जच फिरlor het बाकी सेम चीज़ वही रहेगे जैसे मैं एक सवाल आपसे करूँ have, सबसे पहले सा पार लगा दिया have, सामने में रहे हैं आप have you have you taken बात क्या आप नहा चुके हैं, असनान कर चुके हैं अब आपका जवाब दो होगा, yes अगर आप अपना बड़े के जगा बात दे मनाते हैं तो तीन सो पैसर दिन में एक बार नहाते हैं तो आप नहीं नहा चुके होंगे, मुझे पता है अगर आप नहा चुके हैं, तो आप बोल सकते हैं, yes I, मतलब मैं I के साथ क्या लगएगा, have I have taken bath मैं नहा चुका हूँ अगर आप नहीं नहाए हैं, तो आप क्या बोल सकते हैं I have not taken bath मैं नहीं नहाया हूँ, नहीं नहा चुके अब इसी तरह से यही, अगर यहाँ पर मैं head लगा दिया तो क्या आप नहा चुके थे will लगा दिया, will you have taken bath क्या आप नहा चुके होँगे, बहुत आसान तरीका इसको समझने का, आप इसको आसान तरीके से समझ सकते हैं, मैं आपसे सवाल करता हूँ, have you seen the plane, क्या आप plane देख चुके हैं, have you cracked UPSC examination, क्या आप UPSC का exam दे चुके हैं, have you gone for NDA, क्या आप NDA के लिए जा चुके, have you gone for interview, क्या आप interview के लिए जा चुके, have you ever seen the White House, क्या आपने America का अभी White House देखा है, yes I have seen, no I have not seen, had you seen, क्या आपने देखा था, देख चुके थे, yes I had seen, मैं देखा था, जब मैं Obama से मिलने गया था, right, will you have seen, क्या आप देख चुके होंगे, हाजी देख चुका होंगा, जब Joy Biden, मुझे invite करेंगे, आम अंतिरित करेंगे, White House में मुलाकात के लिए, for meeting, right, आप ए लास्ट चीज़ देख लेते हैं, 12 का 12 खता, माप यह अंतर, खुलो, marker गिर चुका है, marker, गिर चुका, marker है, पॉल, marker है, फॉल, आम मैं इसको उठाओंगा, I will, future, I will, पीकित, उसको उठा रहा हूं, I am picking, I am picking, I am lifting, उठा चुका हूं, I have lifted, खता, उठा चुका था, आई है लिप्त डेक्स, खता, रहें, कितना आसान थरीके साय, कितना इजी कॉंसेट है, समझनेगा, अब लोग जो है, प्रेशर ले रहें, पीपल आई टेकिंग प्रेशर, तो सबसे बड़ी दिक्कत है, यह प्रेशर वाली, अब यह लास्ट वाला, बहुत ज्यादा यूस्त नहीं होता, लेकिन मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि अब जब सब 9 पता दिया, तो तीन फा बचाए, तीन फा भी बता दितबके, तीन फादा खतम करता, आस, इसेको बोलते है, ग्रामर वाले बोलते है, ग्रेंगर वाले, हैज रेवाई बीन, अब भाया देखो, बीन लग गया, है जामी का लग गया बीन, इसको बोलते हैं परदेंट परफेक्ट कंटिनियूस, इसको बोलते हैं फ्यूचर परफेक्ट कंटिनियूस विल है बेन, बहुत जादा ये स्पीकिंग में यूज नहीं होता है, ग्रैमर में आएगा तो आप मत होता है, since or for इसमें लगता है, किसी particular time से लगातार कोई में काम कर रहा हूं तो has been, have been, किसी particular time से मैं कोई काम कर रहा था, तो since or for had been लगेगा, और particular time से मैं कर रहा हूंगा, तो will have been लगेगा, अब ध्यान दीजे जब आपको कोई निश्चिस समय के लिए नंबर में अगर वो 2012 है तो वहाँ पर आप सिंस लगाएंगे लेकिन अगर एक दिन दो दिन चार मिनट चार महिना पांच साल है तो आप फौर लगाएंगे और अगर माल लीजिए मैं आप से बात को छोटी सी बात कहूं कि मैं आपको एक घंटे से पढ़ा रहा हूं तो मैं क्या कह सकता हूं सबस पर पढ़ने का एकद्याम भी देने का मामला थाई है आई हाब बीन अब क्या हो जाएगा वर्ब की आइंजी लगेगी क्योंकि यहां पर आप में आइंजी जोड़ेगी क्योंकि आप यहां पर काम कर रहे हैं I have been teaching I have been teaching for for one hour मैं एक घंटे से आपको पढ़ा रहा हूं यहा 2012 से वो 2012 से काम कर रहा है अगर मैं कहूं he is working वो काम कर रहा है he has been working since 2012 2012 से काम कर रहा है किसी अगर निश्चित अनिश्चित समय से कोई काम कर रहा है किसी particular time से un particular time से कोई भी काम कर रहा है लगातार वहाँ पे has been और have been लगाते हैं और since और for लगाते हैं फिर time लगा देते हैं और वो काम लगातार कर रहा है, सिर्फ काम कर रहा है, तो he is working present continuous, he was working past continuous, he will be working future continuous, he has been working present perfect, he had been working past perfect, past perfect continuous, and he will have been working future perfect continuous, अब यहां पर मैं कर रहा है, he had been working since morning, सुभा से वो काम कर रहा था, he was tired, वो ठक गया था, and you did not leave, मुझसे तुम लीप नहीं दिये, अच्छे लीप के मामले बड़े अच्छे हैं, लीप का मतलब होता है छुटी, हमें यूनो बर्थ लीप मिलती है, चाइल लीप मिलती है, और एक वर्ड होता है, जो बहुत ज्यादा लोग ले लेते हैं, french leave, french leave का मतलब होता है, भी इन बताए, छुटी ले लेना, जो कि लोग ज्यादा कर देते हैं, and that is wrong, इसको बोलते हैं, french leave, तो जिस तरह से, जिस वे में मैंने ये बोला है, उसी वे में आप ये head लगा देंगे, है जब की जगा, और है जब की जगा लगा देंगे, मामला काम खता, फिर से मैं एक बार फूरा बारा टेंफ बोलता हूं, पर देंट से, फिर बारा बोल देता हूं, एक एक कर, I learn English, it's present in the film, I speak English, English बोलता हूं, I spoke English, English बोलता था, I will speak English, मैं इंग्लिस बोलूंगा, I am speaking English, ब बोल रहा था, I will be speaking English, बोल रहा हूंगा, I have spoken English